दोस्तों एक नया गाइडलाइंस आरबीआई की तरफ से ये आ रहा है कि अब से जो है BANKs NBFCs को, सभी Borrowers को पैसा वापस देना पड़ेगा। जी हां दोस्तों, जो भी बोरोवर का पैसा लिया है बैंक और NBFCs, वो पैसा Borrowers को वापस करना होगा। एक ऐसा जो है गाइडलाइंस अभी निकल के आ रहा है, फर्स्ट जन फर्स्ट June से ये लागू होने वाला है, मतलब आज से जो है ये लागू होने वाला है। सारा कुछ आप लोगों को डिटेल्ड आप लोगों को बताने वाला हूं, वीडियो पूरा एंड तक देखिए बिना स्किप किए। अगर आप लोग नए हो, अभी तक सब्सक्राइब बटन प्रेस नहीं किए हो तो सभी से मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूं, सब्सक्राइब बटन प्रेस करके बेल आइकन को जरूर जरूर प्रेस करें। इससे क्या होगा, जो भी लोन रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन आप लोगों के साथ शेयर करूंगा इंस्टेंटली आपको नोटिफिकेशन में मिल जाएगा। दोस्तों वो नया गाइडलाइंस क्या आया है आरबीआई की तरफ से, जिसके थ्रू यहां पर यह बोला जा रहा है कि जितने भी बैंक है, जितने भी NBFCs है, आप लोगों ने लोन लिया है और आप लोगों से पैसा लिया है, और वहां पर बोला जा रहा है कि बैंक और NBFCs को वो पैसा वापस देना पड़ेगा। वो कौन सा पैसे की बात कर रहा है? देखिए दोस्तों, यहां पर आप लोगों को पता है कि बैंक और NBFCs आप लोगों के साथ कितना गलत करते हैं। आरबीआई का गाइडलाइंस है बैंक और NBFCs के ऊपर, लेकिन कोई भी फॉलो नहीं करता है। बैंक के ऊपर भी गाइडलाइंस है, NBFCs के ऊपर भी गाइडलाइंस है कि पेनल्टी जो भी लगाता है, पेनल्टी का भी एक मेजर जो है वहां पर डायरेक्शंस दिया गया है कि उस डायरेक्शंस को फॉलो करना पड़ेगा। जो एक सर्कुलेशन निकला है जो कि उसको फॉलो करना पड़ेगा, लेकिन यहां पर अपना मनमानी कर रहे हैं बैंक और NBFCs. पेनल्टी लगाता तो है, लेकिन इतना ज्यादा लगाता है कि वो अपना इनकम सोर्स बनाकर उसको चलाते हैं। यहां पर बोला जा रहा है कि इनकम सोर्स बना नहीं सकता, कोई भी पेनल्टी चार्जेस लगा रहा है वो सिर्फ क्रेडिट हिस्ट्री को जो है सुधारने के लिए, क्रेडिट हिस्ट्री में अपडेट करने के लिए, यहां पर वो खुद का सोर्स ऑफ इनकम बनाने के लिए पेनल इंटरेस्ट नहीं लगा सकता। मैं आप लोगों को डायरेक्टली मैं दिखाने वाला हूं वो सर्कुलेशन जो कि आरबीआई की तरफ से आया है पेनल इंटरेस्ट के ऊपर। सारा कुछ डिटेल आप लोगों के साथ डिस्कस करने वाला हूं। वीडियो पूरा इंपॉर्टेंट होने वाला है, ध्यान से देखिएगा दोस्तों, पूरा देखिएगा बिना स्किप किए दोस्तों। दोस्तों चलिए मैं अपने फोन के स्क्रीन पे चलता हूं और आप लोगों को दिखाता हूं आखिर वो गाइडलाइंस क्या आया है जो कि पेनल इंटरेस्ट के ऊपर है, और ये एक आप लोगों के लिए गुड न्यूज भी होने वाला है। तो चलिए मैं अपने फोन के स्क्रीन पे चलता हूं। दोस्तों यहां पर आप लोग स्क्रीनशॉट में देख पा रहे हो जो कि ये आरबीआई का जो है ऑफिशियल वेबसाइट है, और इसमें जो भी सर्कुलर है वो क्या लिखा है यहां पर आप लोगों को देखना पड़ेगा। यहां पर लिखा है fair lending practices penal charges in loan accounts. Fair practices है, लोन का जो भी पेनल चार्जेस है उसके ऊपर ये एक सर्कुलर जो है निकला है, ठीक है, मास्टर गाइडलाइंस आप बोल सकते हो, जिसमें बहुत सारे यहां पर आप लोग देख सकते हो सोलह जो है गाइडलाइंस दिया है। और ये जो पीडीएफ फॉर्मेट या फिर जो भी लिंक है मैं आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जाके आप लोग पढ़ सकते हो आराम से, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन यहां पर जो भी मेन जो है वो चीज आप लोगों को पढ़ के सुनाने वाला हूं कि आखिर इसमें क्या जो है लिखा है और क्या क्या जो है यहाँ पर गाइडलाइंस एडेड हुआ है वो आप लोगों को मैं दिखा देता हूं। तो सबसे पहला जो है यहाँ पर लिखा है the guidelines on penal charges are applicable in case of non compliance with the material terms and conditions of loan contract by borrowers What could be the termed as material terms and conditions. यहाँ पर बोला जा रहा है कि गाइडलाइंस जो भी आया है पेनल चार्जेस के ऊपर, ये क्या non compliance material terms conditions के ऊपर जो भी लोन लेते हैं कॉन्ट्रैक्ट के बेसिस में, मतलब जो भी कॉन्ट्रैक्ट आप लोग साइन करके लोन लेते हो जो भी Borrowers, तो उनके ऊपर जो भी टर्म्स एंड कंडीशंस लगने वाला है उसका जो भी है क्या यहाँ पर मीनिंग है, यहाँ पर क्या बोल रहा है। The material terms and conditions may be defined if not already done as per the credit policy of bank and they may vary from one category of loan to another and also from lenders to lender based on their own assignment. यहाँ पर बोला जा रहा है कि जो भी अलग अलग प्लेटफॉर्म है, अलग अलग लेंडर्स है, वो अलग अलग तरीके का जो है मतलब जो भी कॉन्ट्रैक्ट है वो बनाता है खुद से, ठीक है, वो यहाँ पर एप्लीकेबल है, वो कर सकता है। लेकिन यहाँ पर ये नहीं कर सकता कि वो खुद से जो है अपना मनमानी करके पेनल्टी लगा ले, ठीक है। यहाँ पर और भी चीजें हैं जैसे कि मैं आप लोगों को दिखा देता हूं, whether the interest charges for the period of default including the case of unpaid E M I will also be treated as penal interest and overdue regular overdue interest. यहां पर बोला जा रहा है कि अगर मानो आप पेमेंट नहीं कर पा रहे, ओवरड्यू आपने वहां पर डिफॉल्ट कर गए, पेमेंट नहीं कर पा रहे, तो यहाँ पर बोला जा रहा है जो भी इंटरेस्ट चार्ज करेगा, जो भी पीरियड होने वाला है, जो भी जितने भी दिन का जो भी डेट होने वाला है, उस डेट का जो भी डिफॉल्टर इंटरेस्ट चार्जेस वो क्या किस हिसाब से जो है वहां पर पेनल इंटरेस्ट लगेगा या फिर ओवरड्यू टोटली जो है मंथ के बेसिस में यहाँ पर पेनल्टी लगने वाला है। तो यहाँ पर लिखा है in terms of para three of circular the prescribed guidelines will not affect the normal procedure of compounding interest in the loan amount account. Therefore, uh, regulated entities may charge interest on unpaid interest, including on unpaid E M Is at the constructed rate interest to the till the recommendation and not be the penal rate of interest. जो भी आप लोग ओवरड्यू करके रखे हैं उसके ऊपर वो पेनल्टी लगा सकता है। लेकिन यहां पर और भी चीजें हैं, वो क्या है कि यहां पर लिखे है देखिए नीचे, if penal charges are not paid, मानो कि पेनल्टी चार्जेस जो है वो अगर आप पे नहीं करते हो, लोन आपने पे कर दिया, पेनल्टी अगर आप पेमेंट नहीं करते हो, ठीक है, whether the face penal charges be levied on earlier outstanding amount on penal charges, क्या नया जो है चार्जेस लग सकता है उस पेनल्टी के ऊपर? यहां पर लिखा है no, additional penal charges cannot be levied on the earlier outstanding amounts of penal charges. जो भी पहले का पेनल्टी चार्जेस है उसके ऊपर और कोई पेनल्टी लग नहीं सकता, लेकिन यहां पर लगाता है। मेरे साथ खुद ये चीज हुआ है, मैं आप लोगों को बता रहा हूं। मेरा जो भी है पेनल्टी आसपास जो है बीस हजार के आसपास जो है पेनल्टी लग चुका है, मैंने पेमेंट नहीं किया। तो वहां पर क्या कर रहे हैं, हर दिन के बेसिस में वो लोग आठ रुपए करके जोड़ते जा रहे हैं, जो कि यहां पर गाइडलाइंस में लिखा है कि पेनल्टी के ऊपर कोई भी पेनल्टी चार्जेस लग नहीं सकता। अब यहां पर जो भी पेनल्टी है वो अपना हिसाब से जो कि वो लोग कर रहे क्या, जो भी पेनल्टी लगा रहा है उसका भी एक रेट रेट ऑफ इंटरेस्ट मतलब होता है, या फिर जो भी रेट है देखिए दोस्तों, यहां पर जो पेनल्टी लगाता है वो भी एक निर्धारित किया गया है आरबीआई की तरफ से कि इतने से ज्यादा आप लोग पेनल्टी लगा नहीं सकते। लेकिन यहां पर क्या कर रही है लोग, पेनल्टी इतना ज्यादा लगा रहे हैं कि उसमें मतलब अपना खुद का इनकम सोर्स बना रहे हैं। यहां पर आरबीआई बोल रहा है कि यहां पर जो भी पेनल्टी लगाया जाएगा वो पेनल्टी सिर्फ और सिर्फ क्रेडिट हिस्ट्री को शो करने के लिए, वहां पर जो भी है उसको मेंटेन करने के लिए वहां पर पेनल्टी लगाया जाता है, ना कि वो अपना खुद का इंटरेस्ट जो भी सोर्स ऑफ इनकम है उसको बढ़ाने के लिए। यहां पर कोई भी बैंक एंटिटीज जो भी NBFCs है वो अपना इनकम सोर्स नहीं बना सकता। सात हजार का लोन, पच्चीस हजार का पेनल्टी, आप लोग समझ सकते हो कितना ज्यादा जो है यहां पर पेनल्टी लगा रहे हैं, जो कि यहां पर बोला जा रहा है कि पूरा पेमेंट करना पड़ेगा। अब पेमेंट करने के लिए वो वेव ऑफ कर रहा है, अब वेव ऑफ कितना कर रहा है, ग्यारह हजार देना पड़ेगा। भाई चार हजार यहां पर एक्स्ट्रा क्यों मैं पेमेंट करूं, सात हजार से ग्यारह हजार देना पड़ेगा, मैं पेमेंट क्यों करूंगा? अगर वेव ऑफ करना है तो पूरा पेनल्टी वेव ऑफ करना होगा, तभी मैं पेमेंट करूंगा, नहीं तो नहीं करूंगा, क्योंकि ये पेनल्टी है, ये लगा सकता है वो लोग। लेकिन आप लोग यहां पर पेमेंट कर भी सकते हो, नहीं भी कर सकते हो। अगर नहीं करते हो तो कोई दिक्कत यहां पर होने वाला नहीं है, ठीक है। यहां पर एक और चीज मैं आप लोगों को दिखा दूंगा, ये जो भी लिंक है ये मैं आप लोगों को दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को देखने को मिल जाएगा, ठीक है, आप लोग पढ़ लीजिएगा आराम से। यहां पर आप लोग देख सकते हो ये एक वेबसाइट है the times of India, इसमें जो है new penal charges rules for loans. यहां पर जो भी पेनल्टीज है, अब आप लोग बोलोगे कि पैसा वापस करने का बात यहां पर कहां पर आ रहा है। यहां पर पैसा वापस करने का बात यहां पर यह आ रहा है कि आप लोगों के साथ जो गलत चीज कर रहे हैं, मतलब जो पेनल्टी लगा रहे हैं, वो पेनल्टी जो एक्सेसिव वे में आप लोगों से उधार ले रहे, मतलब उठा रहे, वो पैसा आपसे वापस ले रहे हैं, आप लोग पेमेंट कर भी दे रहे हो डर के मारे, उस पेमेंट को वापस करना पड़ेगा बैंक और NBFC को। इसीलिए यहां पर बोला गया है कि जो भी इंटरेस्ट है, जो भी एक्स्ट्रा इंटरेस्ट वो लोग ले रहे हैं अपने इनकम सोर्स के तहत, उसको वापस करना पड़ेगा सभी Borrowers को, ठीक है। यहां पर देखिए लिखा है the new penal charges interest rules on loans from April first. The Reserve Bank of India has introduced fresh guidelines regarding penal charges and penal interest on loan account effective from April first. ठीक है, यहां पर अप्रैल फर्स्ट से जो है ये लगने वाला है। यहां पर जो भी है, यहां पर लिखा है as per new directives the R B I has stop banks and finance companies from charging penal interest usually impose the customers for late E M I payments. यहां पर जो है स्टॉप कर दिया गया है, इतना ज्यादा जो भी वो लोग चार्जेस लगाते हैं उसको स्टॉप करने के लिए बोला गया है, ठीक है। However, bank can still charges penalties, but they must not add these uh, charges to the loan amount, calculate interest on them. वो कर तो रहा है, लेकिन ऐसा जो भी चार्जेस है वो लगा नहीं सकता, जो कि मैंने आप लोगों को बताया पेनल्टी के ऊपर पेनल्टी चार्जेस लगा रहे हैं, इंटरेस्ट लगा रहे हैं कि पेनल्टी जितना भी है उसके ऊपर हम इंटरेस्ट लगाएंगे, वो नहीं लगा सकता। वो टोटली मनमानी कर रहे हैं, लोगों को पता नहीं है कि आरबीआई का गाइडलाइंस क्या है, रूल्स क्या है, तो वो आप लोगों को बेवकूफ बनाकर लूटने की कोशिश में है, ठीक है। तो आप लोगों को जानना जरूरी है। यहाँ पर इंप्लीमेंटेशन टाइमलाइन, यहाँ पर जो भी टाइमलाइन है वो इंप्लीमेंटेशन का जो भी आ, मतलब कब से जो ये लागू होने वाला है। The new guidelines apply to all loan starting from April first. Existing loan will subjected to the normal norms starting from June first twenty twenty four. अगर एग्जिस्टिंग लोन्स है तो वो होगा June फर्स्ट, मतलब आज से वो लागू हो जाएगा। जो कि नया लोन्स अगर होगा तो वहां पर आप लोगों को देखने को मिल रहा है कि फर्स्ट मतलब अप्रैल फर्स्ट से जो है वो लागू हो चुका है, ठीक है। तो R B I postponed implementation date from January first to first April, give financial institutions more time to adjust. मैंने आप लोगों को बताया था एक वीडियो में कि वो लोग जो है टाइम मांग रहा था इतना जो भी चीजें चेंजेस करने के लिए, एडजस्ट करने के लिए, ठीक है। अब डिटरमाइनिंग पेनल चार्जेस यहां पर लिखा है, bank will apply charges based on default amount. The R B I has instructed lender impose charges fairly and constructively according to their board's approved policy. R B I ने बोर्ड की तरफ से जो भी आरबीआई बोर्ड का है वहां पर कुछ गाइडलाइंस जारी किया है, कुछ इंस्ट्रक्शन दिया गया है कि इतना जो है आप लोग पेनल्टी लगा सकते हो, उसी के बेसिस में वहां पर पेनल्टी लगाना पड़ेगा, जो कि फॉलो करना होगा सभी बैंक और NBFC को, जो कि फॉलो कोई करता नहीं है, ठीक है। While penal charges while penal charges should be reasonable, the R B I has not specified a maximum limit of these charges. कोई भी मैक्सिमम लिमिट सेट नहीं किया है, लेकिन रीजनेबल चार्जेस होना चाहिए, ठीक है। मानो कि आप लोगों को जो है पेमेंट करना है, आप सात हजार पेमेंट लिए और मांग रहा है चौबीस हजार एक दो महीने के अंदर, ऐसा जो है चार्जेस लगा नहीं सकता, ये टोटली उनका जो है मनमानी कर रहे हैं, ठीक है। Applicability to other loans products, the update guidelines uh, securitization of co-lending platforms, uh, इसको देखना नहीं है। तो ये जो है यहाँ पर गाइडलाइंस लिखा है सारा कुछ, तो मैंने आप लोगों को बता दिया कि पैसा जो है वापस करना होगा सभी बैंक और NBFC को, सभी Borrowers को देना पड़ेगा, मतलब वापस करना पड़ेगा बोरोवर को, ठीक है। मतलब बोरोवर को देना नहीं है, बैंक देगा बोरोवर को। तो यहाँ पर कौन सा पैसा देगा, जो पैसा आप लोगों से लूटा गया है। अब लूटा गया है मतलब क्या है, इंटरेस्ट के नाम पे वो अपना सोर्स ऑफ इनकम बनाकर लूटा है आप लोगों को, तो वो पैसा वापस देने के लिए आरबीआई ने साफ तौर पे यहाँ पर गाइडलाइंस निकाला है। आप लोगों को पैसा वापस मिल जाएगा अगर आप लोगों ने भी इस तरीके से एक्स्ट्रा सोर्स ऑफ इनकम बना मतलब दिया है उन लोगों को इंटरेस्ट के तौर पे, तो वो पैसा आपको मिल जाएगा, कोई भी चिंता करने की जरूरत नहीं है। तो दोस्तों ये जो वीडियो आप लोगों के लिए बनाया आरबीआई के गाइडलाइंस पेनल चार्जेस के ऊपर, तो ये वीडियो अगर अच्छा लगा है तो लाइक करें, दोस्तों के साथ भी शेयर करें, सब्सक्राइब बटन प्रेस करना ना भूलें। तब तक के लिए चलते रहो, बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत दोस्तों।